आपका हर्दिक स्वागत है आज हम आपके लिए बहुती महत्रपून टॉपिक लेके आए हैं जिसमें हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने दूबले पन से चुटकार अपराप्त कर सकते हैं और कुछ नेचुरल आयरुवेदिक और घरेल उपायों को अपना कर बहुती आसानी और सरलता से अपना वजन बढ़ा सकते हैं जिस तरह से मोटापा एक प्रेशानी का कारण है उसी परकार पतलापन भी पतले लोगों के लिए प्रेशानी का कारण होता है जो लोग पतले होते हैं वो अपने आपको अच्छा मैसुस कभी भी नहीं कर पाते हैं और आजकल तो लोग अपने दुबलेपन से प्रेशान होकर अपना वजन बढ़ाने के लिए कई परकार के प्रोडेक्ट्स और दवायों का प्रयोग करते हैं जो कि उन्हें कई परकार के साइड इफेक्ट्स दे जाते हैं जिन लोगों को भूग नहीं लगती है या फिर समय पर वो खाना नहीं काते हैं या फिर खाने को अवाइड कर देते हैं वो पतलेपन होने का मुख्यकारन हो सकता है वैसे तो वजन बढ़ाने के लिए तरह तरह की दवाईयां और प्राकरतिक उप्चार उकलद होते हैं किन्तो हमें वजन बढ़ाने के लिए हमेशा आयरवेदिक नुस्को का प्रयोग करना चाहिए क्योंकि इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है और वो हमारे शरीर पर कोई हानिकारक प्रबाव नहीं डालते हैं जो लोग अकثر बुखार से ग्रैसित होते हैं उनका शरीर पतला हो जाता है और आसानी से वजन नहीं बढ़़ पाता है जिस व्यक्ति को टीबी यानि की शेय रोग हो जाता है वो भी अपना वजन बहुत ही जल्दी घटा लिता है और समय के साथ उसका वजन नहीं बढ़ पाता है कई बार रोगानों की खून में रासायनी करिया भी पतलेपन का कारण हो सकती है मनुष्य की थायरोड गरंती जितनी कमजोर होती है वह आदमे उतना ही पतला हो जाता है जो मनुष्य जितना जल्दी पतला होता है वह उतना ही जल्दी तकान महसूस करने लगता है और उसकी रोध परती रोधक शमता भी कमजोर होने लगती है जिसकी वजह से वे आसानी से बिमार हो जाते हैं तथा तरह तरह की बिमारे उसे आसानी से अपना सिकार बना लेती है या फिर पाचन शक्ती कमजोर होने के कारण हमारा खाना पच नहीं पाता है जिस कारण से व्यक्ति दुबला हो सकता है मानसिक चिंता और सोच आजकल के व्यक्तियों के कमजूर होने का मुख्य कारण होता है शरीर में सभी करियाएं हार्मोस पर निर्भर करती है इसलिए हार्मोस में गड़बड़ी होने के कारण भी पतलापन होना स्वाबाविक हो जाता है ज्यादा मेहनत का काम करने से और एसन तुलित आहार के लेने से व्यक्ति में दुबलापन आ जाता है कई बार पेट में कबज और पेट की बिमारी होने की वजह से भी पतलापन हो सकता है शरीर में खुन की कमी शरीर में वजन के कम होने का मुख्य कारण होती है कई बार भोजन में दूशित और असंतुलित फास्ट फूड का उप्योग करने से भी पतलापन शरीर को अपना शिकार बना लेता है खाने में फैट्स और प्रोटीन तथा पोशक पदार्थों की कमी होने के कारण भी शरीर का वजन कम हो जाता है इसलिए हमें हमेशा पोशक तत्तों का भोजन ही करना चाहिए कम पानी पीना भी वजन नए बढ़ने का मुख्य कारण होता है क्योंकि जब हम कम पानी पीते हैं तो शरीर में उपस्तित हानिकारक पदार्थ बाहर नहीं निकलते हैं और शरीर पर हानिकारक प्रभाव डालते हैं जिसके कारण हमारा वजन नहीं बढ़ पाता है पतले व्यक्ति कुपोशन का भी सिकार हो सकते हैं इसलिए कुपोशन के रोग्यों को ध्यान रखना चाहिए कि वो इसके कारण और लक्षनों का हमेशा ध्यान रखे और खुद को इन से बचाए रखे तो दोस्तो आज इस वीडियो के जरीए हम आपको दूबला पन दूर करने और वजन बढ़ाने के कुछ गजब के घरेल उपाए बताएंगे जिनें अपना कर आप बहुती असानी से अपना वजन बढ़ा सकेंगे तो वजन बढ़ाने के सबसे पहले और गजब के फायदे में हम आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने भोजन में कार्बो हाइडरेट्स और फैट्स की मातरा को बढ़ा दीजिए जैसे कि दिन में जितना होस के तीन से चार बार हेल्दे फूड लीजिए जिसमें चना, रोटी, मीट, आलू, सोयाबिन, गोभी और केला आदी लें वजन बढ़ाने के दूसरे गजब के फायदे में हम आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने भोजन में ड्राइफ फूर्ट्स को सामिल करके भी अपना वजन बढ़ा सकते हैं दिन में दो से तीन बार ड्राइफ फूर्ट्स का सेवन करें जिसमें आप बादाम, किस्मिष, काजू, अक्रोट तता मुनक्खा को शामिल कर सकते हैं ये आपको वजन बढ़ाने में गजब की मदद देते हैं आज के तीसरे और गजब के फायदे में हम आपको बताना चाहेंगे कि दूद और घी के प्रयोग से कैसे आप अपना संतोलित वजन बढ़ा सकते हैं सुबह अत्वा शाम के समय दूद पीएं तता खाने के साथ घी का प्रयोग करें गर्म दूद में आदा चमच घी और आदा चमच शेहद डाल कर पीने से आप अपना वजन बहुती आसानी से बढ़ा सकते हैं आप ऐसे आहार का सेवन करें जिसमें प्रोटीन की मातरा अधिक हो इसके लिए भोजन में आप दाल, अंडा, मचली और प्रोटीन युक्त पदारतों का सेवन आवश्य करें दूबलापन दूर करने और अपने वजन को बढ़ाने के अगले गजब के फायदे में हम आपको बताना चाहेंगे कि कैसे आप अश्वगंदा और सतावरी के प्रयोग से अपना संतुलित वजन बढ़ा सकते हैं आयुर्वेद में अश्वगंदा और शतावरी का प्रयोग दूबले बन के रोग को दूर करने के लिए किया जाता है इस उपाए में आप एक ग्लास दूद के साथ एक एक चम्मच चून लेने पर पतले बन से बहुती आसाने से आप चुटकारप राप्ते कर सकते हैं वजन बढ़ाने के अगले गजब के फायदे में हम आपको बताना चाहेंगे कि आप चूकलेट का प्रयोग करके भी अपने वजन को बढ़ा सकते हैं चॉकलेट पाउडर को रात को सोने से पहले दूद में मिलाकर बीने से आप दुबलेपन के रोग को जड़ से कतम कर सकते हैं ये वजन बढ़ाने का बहुती कारगर उपाय माना जाता है अगर आप अपने दिन चरिया में नारियल और नारियल की तेल का इस्तिमाल करेंगे तो उससे भी आप अपना संतुलित वजन बढ़ा सकेंगे हमेशा खाने को नारियल के तेल में ही पकाएं नारियल के तेल और नारियल के दूद का सेवन करने से भी आप अपना वजन बहुती तेजी से बढ़ा सकते हैं अपना दूबला पंदूर करने और वजन बढ़ाने के अगले गजब के फायदे में हम आपको बताना चाहेंगे कि आप दूद और केले का परियोग करके कैसे बहुती आसानी से अपना वजन बढ़ा सकते हैं। दूद के साथ केला लेने से वजन में व्रद्धी होती हैं। इस उपाय में आप दो बादाम और थोड़े से चने रात को पाने में बिगो कर रख दीजिए। सुबह के समय बादाम के आप छिलके उतार कर खाईए और साथ में चनों को भी चबा चबा कर खाईए। इससे आप आपका पतला पंदूर हो जाएगा और आपके शरीर में शक्ति का संचार होने लगेगा। और इससे आप अपना वजन बहुती आसानी से बढ़ा लेंगे। और वजन बढ़ाने के साथ साथ आप शक्तिवान भी हो जाएगे इससे। अगर आप अपने खाने को जैतुन की तेल में पका कर खाते हैं तो उससे भी आप अपने वजन को बढ़ा सकते हैं वजन बढ़ाने के लिए आपको नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए बिल्कुल भी व्यायाम ने करना भी तूबलेपन का कारण हो सकता है व्यायाम करने से शरीर की सारी मासपेशिया खुले जाती हैं जो हमें दूबले बन को दूर करने में सहायता प्रदान करते हैं और आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आप जो भी भोजन खाए वो पोशक तक्तों से भरपूर हो और अपने जीवन में आप पानी की कमी कभी भी ना रखे क्योंकि कम पानी पेने वाले व्यक्ति अक तरह तरह की प्रेशानिया सामाने व्यक्ति के लिए चिंदा का विशेव बन जाती है जो की पतला होने का मुख्य कारण होता है इसलिए आप जितना हो सके मानसिक तनाव से दूर रहिए और फिजूल की सोच को अपने से हमेशा दूर ही रखिए इससे आप अपना वजन कम होन से बचा सकते हैं और एक संतुलित वजन करने में ये बहुत ही साइग होगा आपके लिए हमारे जीवन के लिए जिस तरह बोजन और पाने आवशक होता है ठीक उसी तरह बरपूर नीद लेना भी हमारे लिए बहुत आवशक होता है हर रोज कम से कम आठ गंटे की गहरी नीद आवश्य लें अच्छी नीद लेने से हमारी बोड़ी में नई कोशिकाएं बनती हैं और पुरानी कोशिकाएं नई कोशिकाओं में तब्दिल हो जाती हैं अच्छी नेंद लेने के लिए रात को खाना खाने के बाद तुरंत सुरो जाएं और सुबह जन्दी उट जाएं इस परकार से आप गहरी नेंद लेना शुरू कर दीजिए इससे आप अपना वजन बहुती आसानी से बढ़ा सकेंगे इसके अलाव शरीर को मजबूत बनाने के लिए रोजान आप अपने दिंचरिया में मालिस का उप्योग करें यह हमारे शरीर में रत के सब्जा को सही डंग से संचारित कर देता है जिससे भी मास्पेशों को सही बोसन मिलता है और शरीर का विकास अच्छी तरह से होता है आप मालिस के लिए सरसों का तेल, नारियल का तेल या फिर बादाम और जैतुन का ब्योग कर सकते हैं आलू वजन बढ़ाने में सबसे ज़्यादा मददकार होता है आलू में वजन बढ़ाने की गुनों का समावेश होता है जिसमें फैट्स, कैलोरीज और फाइबर होता है इसलिए आलू अत्यधिक मातर में आप सेवन करें इससे भी आप अपना वजन बहुती आसानी से बढ़ा सकेंगे अगर आपको अपना वजन बढ़ाना है तो आप अपने भोजन में टेरी प्रोड़क्स का उप्योग कीजिए जैसे की दूद, दही, मक्षन और पनीर इत्यादी दूद में वजा, कैल्सियम और विटामिन का अत्यधिक मातरा में होना पाया जाता है इसलिए आप इसका सेवन करके वजन बढ़ा सकते हैं इनके अलावे यदि आप मासाहरी है तो आप अंडा, मचली, मास का सेवन कर सकते हैं यह प्रोटीन और वसा के बहुत अच्छे स्थोत्र होते हैं इसके अलावे यह मासपेशियों का निर्मान करते हैं और शरीर की कोशिकाओं को मरमत कर देते हैं परंतु मासाहार का अधिक सेवन कोलेस्टोल को बढ़ा देता है जिससे आपको कई बरकार के रूप हो सकते हैं धन्यवाद दोस्तों